पहले नमबर पर है पुलिस विभाग, पैरा मिलिटरी, केंद्रिय पुलिस सेवा और भारतिय सेना की एक्जाम क्लियर करके भी आप सरकारी नौकरी पा सकते हैं। तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और ये भरतिया आठवी से लेकर के ग्रैजुएशन तक के स्टूडेंट्स के लिए होती हैं। अभी के साथ जुड़े रहना भी जरूरी है क्योंकि कई बार कुछ ऐसी चीजें दिखाई या सुनाई जाती हैं जो आपके लिए काफी जादा इंपॉर्टेंट होती हैं। ये सारी जानकारिया आपको इन सभी में अपना करियर बनाने के लिए काफी जादा हेल्प करती है। तीसरा है सरकारी बैंक में नौकरी यानि कि अगर आप बैंक में करियर बनाना चाहते हैं तो आज के टाइम में किसी भी तरह के सरकारी बैंक या फिर को आपरेटिव सुसाइटी में हमारे देश का हर युवा नौकरी पाना बहुत पसंद करता है। तो इसके लिए आपको IBPS यानि की Indian Institute of Banking and Personal Selection दुआरा आयोजित CWE यानि की Common Written Exam देना होता है ये exam साल में एक बार होता है जो की bank के clerk और officer के लिए होता है तो आप try कर सकते हैं तो banking exam IBPS PO और SBI PO को crack करने की tips और trick के बारे में अगर हम बात करें तो जब आप इस exam को pass कर लेते हैं तो IBPS के अधिकारी आपको आपके द्वारा चुने गए bank न्यूक्त करते हैं अगर आप भी bank में नौकरी पाना चाते हैं तो इसके लिए आपको बहुत महनत करनी होती है इसके साथ साथ आप किसी coaching center से coaching भी ले सकते हैं और YouTube पर वीडियो देख करके या पुराने exam paper को solve करके भी आप इस exam को pass कर सकते हैं जिससे की आपको bank में जल्दी से जल्दी नौकरी मिल जाए चोथा है कि प्रशासनिक विभाग में करियर की अगर हम बात करें तो आज भी भारत में काफी सारे लोगों को ये नहीं पता है कि प्रशासनिक विभाग क्या होता है आज भी अमारे देश में जादातर लोग इसका मतलब सिर्फ IES और PCS से समझते हैं तो यहाँ पर अगर आप भी अपना करियर प्रशासनिक विभाग में बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सनातक या ग्राजुएट होना बहुत ही जरूरी है उसके बाद में ही आप अपना करियर प्रशासन विभाग में बना सकते हैं जिसके बाद आपको UPSC, PSC द्वारा संचालिट, CSC देना होगा, इस तरह की एक्जाम देने के बाद आप कलेक्टर, कमिशनर आदी बन सकते हैं, इसके लिए आपको काफी जादा मेहनत करने की जरूरत होती है, इसके बाद ही आप अपना करियर बनाने के लिए CSC दे सकते हैं प्रशासनिक विभाग आपको करियर बनाने के लिए राज्य इस्तर और केंद्र इस्तर दोनों पर मौका देता है, आगे अब जानते हैं पाचवे नंबर पर केंद्र सरकार के विभागों में जॉब के अफसर, अगर आप राज्य स्तर पर काम नहीं करना चाहते और आप के CHSL, JE, CAPF, ADE, इन सभी के लिए आपको अलग-लग तरह की एक्जाम देने होते हैं और अगर आप फोन एक्जाम को पास कर लेते हैं तो इसके बाद आपको कमर्शिल टेक्स आफिसर, फूड इंस्पेक्टर, इंकम टेक्स आफिसर जैसे बड़े पदों के लिए चुना जाता हैं लेकिन इस एक्जाम को पास करनी के लिए आपको काफी जादा मेहनत करनी पड़ती हैं और अगर आप भी इनमें अपना करियर बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आप किसी कोचिंग सेंटर से कोचिंग ले सकते हैं या फिर किसी वेबसाइट से आनलाइन तयारी भी क कर सकते हैं और इसके लिए आपको न्यूस्पेपर, रेडियो, टीवी, इंटरेट से जुड़े रहना काफी जादा जरूरी है आगी छटे नंबर पर है राज्य सरकार के विभागों में जॉब के अफसर अगर आप राज्य सतर पर नौकरी करना चाहते हैं तो इसके लिए कि UPSC विभाग समय समय पर विभिन पदों की भरतिया निकालता है जैसी कि लिपिक, कनिष्ट लिपिक, लेकपाल, पटवारी, अमीन, आशुलिपिक, आदी तो ये सभी UPSC के द्वारा करवाए जाते हैं और अगर आप भी एक्जाम पास कर लेते हैं तो आपको इन सभी प गुदर विभाग में नौकरी करना चाहते हैं तो इसके लिए लग अलग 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 पर न्यूक्त करता हैं इसके लिए लग विभाग से क्योंकि टाइम टाइम पर बहुत सी भर्तिया निकालते रहते हैं और आपको उन भर्तियों के फॉर्म अपलाई करते रहना चाहिए और उन भर्तियों से संबंदित विग्यापन, जानकारी, इंटरनेट टीवी, रेडियो, न्यूस पेपर इन सभी में आप पढ़ते रहे ता आप अपनी ये सारी तयारी शांत माहौल में करें जहाँ पर स्टोर शराबा ना हो इसके लिए आप किसी कोचिंग सेंटर से कोचिंग भी ले सकते हैं और जो भी आपको पढ़ाया जाता है उसे आप बार बार लिख करके देखें और आप जिसकी विशे में कमजोर है उसको जादा टाइम दे और सारे सब्जेक्ट को आप एक पाटन बना कर पढ़ें और अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित ही आप एक्जाम को पास कर लेंगे और सारे सब्जेक्ट को आप एक पाटन बना कर पढ़ें कहने का मतलब ये कि अगर आपने अपना गोल डिसाइड क लिया है कि मुझे ये एक्जाम क्लियर करना है तो हो सकता है स्टार्टिंग में आपको वो गोल काफी बढ़ा लगे इसलिए उसे चोटे-चोटे गोल्स को क्लियर करते हुए आप बड़े गोल को अचीव कर लेंगे और एक्जाम पास करके आप सरकारी नौकरी पास सकते हैं और वैसे भी हमारी शुपकाम नए हमेश आपके साथ है ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताईए साथ ही आगे किस टॉपक पर आप वीडियो देखना चाते हैं हमें वो भी बताईए तो आगे भी ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल न भूले धन्यवाद